नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। सो दोस्तों, आज की इस video में आपको ये बताने वाला हूँ 12 feat लंबाई और 7 feat height में कैसे एक Jina chadhaya जा सकता है, जिसका riser कितना साइज रहेगा, trade कितना साइज रहेगा, लैंडिंग कितना साइज रहेगा, सब कुछ इस video में बताने वाला हूँ। video को लास्ट तक देखिए और चैनल में पहली बार आए तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए, क्योंकि इसी तरह का नया नया video आपके पास पहला आता रहे। तो दोस्तों, और आपको सीखना है, जानना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके देख सकते हैं। पूरी प्लेलिस्ट बना है, बालकनी डिजाइन कैसे करते हैं, हाउस प्लान कैसे बनाते हैं, staircase के बारे में पूरी डिटेल में video बनाया है, उनकी भी प्लेलिस्ट है। दोस्तों सारे video आप देख लीजिए, आपको staircase बनाने की कोई दिक्कत नहीं होगा। तो दोस्तों फिलहाल इस video में हम जानेंगे कि 7 feat height और 12 feat lambai mein kaise staircase बना जा सकता है। सो दोस्तों देखिए, 7 को 12 में गुना करने से 84 इंच हो रहा है। तो 84 इंच को हम क्या करेंगे, इसका जो riser लेंगे 7 इंच लेंगे, ठीक है दोस्तों। तो 7 इंची लेने से 84 इंच में 7 इंची भाग करेंगे तो 12 riser बन रहा है, ठीक है दोस्तों, ये 12 riser बन रहा है। तो दोस्तों ये हो गया है हाइट और riser कितना आया वो पता चल गया। अब बात करेंगे इसका लंबाई। दोस्तों लंबाई है 12। दोस्तों 12 feat को 12 इंच से गुना करना है, ठीक है। तो 12 को 12 इंच से गुना करने से 144 इंच हो रहा है। तो 144 इंच को हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो है इसका जो लैंडिंग है वो 34 इंच लेंगे, ठीक है दोस्तों, इसको 34 इंच लेंगे। 144 इंच को 34 इंच में माइनस करेंगे, 34 इंच को माइनस करेंगे तो 110 इंच हो रहा है। तो दोस्तों 110 इंच को हम क्या करेंगे, इसका जो trade लेंगे वो 10 इंच लेंगे, ठीक है दोस्तों। तो 10 इंच इसका trade लेने से दोस्तों इसको 110 इंच से 10 इंची भाग करेंगे तो 11 trade हो रहा है, ठीक है दोस्तों, ये 11 trade हो गया दोस्तों, है ना कितना सिंपल। तो आप ऐसा कैलकुलेटर से भी कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए 12, दोस्तों 12 riser हो गया है और trade हो गया है दोस्तों 11। दोस्तों लैंडिंग हो गया है 34। कितना आसान हो गया दोस्तों, बिल्कुल सिंपल तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। दोस्तों हमारे video को अगर आपको पसंद लगा, आप अगर सजेशन देना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, किस तरह का video आपको चाहिए आप कमेंट कीजिए, ठीक है दोस्तों। अगर video पसंद आई तो लाइक कर दीजिए।